Hello everyone, कैसे हैं यां बच्चे लोग सारे, मिर नाम है सुनी लदिकारी, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को, आज का वीडियो बहुत ही जादा स्पेशल होने वाला है, बात करने वाले हैं आज के वीडियो में J.E.Main 2022 examination के बारे में, काफी समय पहले, एक दो हफ्ते प college से करना, तो ये entrance के बारे में आपको जानना, इसकी preparation करना एक obvious सी चीज हो जाती है, आज के वीडियो में इस examination के बारे में पूरी जानकारी आपके साथ share करूँगा, if in case आप बिल्कुल ही ignorant है इस examination के बारे में, तब भी ये information आपके लिए बहुत ही जादा valuable रहेगी, और if in select कर लेते हैं सबसे पहले, चलिए, देखे, exam का name है joint entrance examination, ठीक है, तो JE को हम joint entrance examination बोलते हैं, और इसी की short form है JE main हमारी, mode of examination बच्चा हमारा होता है computer based test, जिसको हम CBT बोलते हैं, examination की language में, ये BE, BTEC और बी आर्च चार जीज़े हैं, BE है bachelor of engineering, बी टेक है bachelor of technology, बी आर्च हमारा architecture field का है, और planning हमारा planning field का है, तो near about हमारे पास 4 courses करने का मौका मिलता है, JE mains और advanced examination के तरू, JE mains हमारा पहला level है, और फिर अगर IIT से वगएरा आपको, IIT, कानपूर, मुंबाई, देहली वगएरा से अगर आपको अपना BE, BTEC वगएरा करना है, तो आपको advanced के लिए भी qualify करना पड़ता है, JE mains के scorecard के basis पर ही आप advanced के लिए qualify करते हैं, चलिए, duration क्या है इसकी, 3 hours है हमारा BTEC, BRC या B plan के लिए, और if in case आप दो examination एक साथ दे रहें, तब आपका 3.5 hours का paper बनता है, एक्जाम की frequency साल में 2 बार है, ये 2021 में, ये साल में 4 बार ह हुआ था, इस साल 2022 में, NTA ने डिसाइड करा है कि ये examination जो है, दो बार conduct करा जाएगा, दोनों की ही dates में आपके सामने रखने वाला हूँ, total registration near about हर attempt में, 9 लाग के near about बच्चे apply करते हैं, JE mains examination के लिए, औफिशल website के अगर बात करें बच्चा लोगों, तो यहां पर jeemain.nta.n .in हमारी official website है, medium of paper आप देख सकते हैं, English, Hindi, Assamese, Bengali, Gujarati, Kannada, इंडिया में जितनी भी popular languages हैं, सब में ये paper आपको देखने को मिलता है, help line भी given है official website में, जो कि आपके सामने है screen के, examination dates के अगर बात करें, तो form निकल चुके हैं, 1 March 2022 को, और last date है हमारी 31 March 2022, तो near about का, एक मन्त का आपका time period given है, इस examination के form को fill करने के लिए, ये है हमारा April session का, ये हमारा next session जो है, उसका भी dates यहाँ पर given है, application release यहाँ पर 8 April को होंगे, यहाँ पर, मैंने बता है, इतना साल में 2 बार होते हैं, तो पहला जो session है, उसकी dates यह है, दूसरा जो session है, उसकी dates यह है, यहाँ पर last date आ April में release होंगे, first session की, second जो हमारा session होगा, उसके third week of May में होंगे, exam date यह 16 April से 21 April के बीच conduct करा जाएगा, और second session हमारा 24 April से 29 April के बीच conduct करा जाएगा, answer की display करना और result का जो declaration है, अभी के लिए notify नहीं करा गया है, intimate नहीं करा गया है, जैसे ही होता है, तो आपको official website में वो show हो जा क्या है, कौन बच्चे apply कर सकते हैं, J means 2022 examination के लिए, age का criteria देखे तो as such कोई यहां पर upper age limit given नहीं है, examination के लिए, number of attempt के अगर बात करें, तो three consecutive year के लिए आप दे सकते हैं, say for example, 2022 का अगर आप attempt कर रहे हैं, तो अगर आपका जो 12 है, वो 2022 में ही होने वाला है complete, या फिर 2021 में हु हुआ है, तीनों year वाले बच्चे apply कर सकते हैं, उससे पहले वाले apply नहीं कर सकते हैं, इतना ज्यादा drop लेकर आपको यह examination नहीं देने देता है NTA, right, चलिए, अगर आपको NITs वगेरा, IITs वगेरा से, या CFTI, Centrally Funded Technical Institution से अपना BE, BTEC, BRC या B plan करना है, तो यहां पर 25% आपकी 12th में होने चाहिए, या फिर आप 20% होने चाहिए अपने respective board की category में, और अगर हम basic eligibility की बात करें, BE, BTEC के लिए, तो आपका 10 plus 2 में physics, mathematics as a compulsory subject आपका होना चाहिए, और इन में से एक आपका, एक optional subject होना चाहिए, इधर chemistry हो सकता है, bio technology हो सकता है, biology हो सकता है, technical या vocational आपका subject हो सकता है, तो physics और mathematics compulsory है, और इन में से एक आपका, एक next जो हमारा optional subject है, वो होना जरूरी है, राइट, बी आर्च और बी प्लान के हम बात करें, तो यहाँ पर mathematics 12th में होना जरूरी है, stream यहाँ पर matter नहीं करते, एक arts वाला बच्चा भी और एक commerce वाला बच्चा भ है, अगर हम multiple papers देते हैं, तो 1300 हमारी boys की लगती है, और 650 जो है, 650 जो है, वो girls की लगती है, यह जो हमारा है, STSE, PWD और transgender का यहाँ पर face structure given है, राइट, चलिए, examination pattern की बात करते हैं, सबसे main चीज़ आ गई है हमारी, देखें, यहाँ पर paper first होता है, BE, BTEC के लिए, तो BTEC का paper first है आपको दिख रहा हुआ, यहाँ पर लिखा हुआ, BTEC, ठीक है, section A है, section B है, तीन हमारे section आते हैं, basically, mathematics, physics और chemistry, BE, BTEC के paper में, तीन sections का सामना हमें करना पड़ता है, computer based हमारा test होता है, पहला section में 20 questions आते हैं, और यह 10 जो हैं, बच्चा, numerical value questions आते हैं, आपको यह computer में type करने physics में भी 20 questions आते हैं, chemistry में भी आपको 20 questions मिलेंगे, 10 value based, यहाँ पर questions मिलेंगे, थोड़ी सी guidelines यहाँ पर पढ़ लेता हैं, question paper design, each subject will have two sections, हर subject में दो section होंगे, section A will be of a multiple choice question and section B will be a certain questions whose answer are to be filled in a numerical value, right, तो यह जो हमारा पहला है section A, वो हमारा MCQ based question होंगे, section B हमारा numerical value based question होंगे, जिसकी values आपको type करकर computer में type करनी पड़ेगी, next, physics में भी same चीज़े होने वाली है, हमारा और chemistry में भी same चीज़े होने वाली है, in section B, candidates have to attempt any 5 questions out of 10, 10 questions आएंगे, लेकिन आपको 5 ही करने पड़ेंगे, section A में सारे ही compulsory questions है, लेकिन section B में 10 में से 5 ही आपको करने प करते हैं, तो negative marking आपकी कोई भी नहीं है, कुल मिलाकर आपका 90 questions का सामना आपको पड़ना पड़ता है, अगर हम section A की बात करें, तो हर right answer के 4 marks मिलते हैं, हर wrong answer के minus 1 आपके deduct होते हैं, समझ गए बच्चा marking scheme, 90 कुल marks का हमारा paper बनता है, हर right answer के 4 marks, और हर wrong answer के 1 marks आपका deduct होता है section B के कोई negative marking नहीं है, section B की बात करें, BRG की बात करें, तो यहां पर mathematics, aptitude test और drawing test का हमारा 3 section बनते हैं, mathematics में अगेन वही 20 MCQ, 10 value based question आते हैं, aptitude में या फिर drawing test में कोई भी हमारे पास यहां पर numerical value based question नहीं है, aptitude test 50 questions और drawing test में 2 questions आपके आते हैं, कुल मिलाकर 82 questions होते हैं, negative marking हमार 4 for the right answer, minus 1 for the negative answer, जो हमारी marking है, there will be no marking for the section B, same चीज़े हैं, जो हमारे BTEC वाले program में थी, अगर हम paper 2B की बात करें, planning की बात करें, तो यहां पर आपके basically 3 section होंगे, mathematics का aptitude test का, और planning based questions का, based question mathematics में अगेन यहां पर भी numerical value based question रहेंगे, तस इसमें से आपको 5 ही करने पढ़ेंगे, अगेन यहां पर भी आपको 5 ही करने पढ़ेंगे, right, aptitude test की बात करें, तो 50 questions यहां पर आएंगे, 25 questions यहां पर आएंगे, same marking scheme हमारी रहने वाली है, section ही के सारे questions आपके MCQ based रहेंगे, negative marking नहीं होगी, section B में, right, और यह MCQ based, यह value based questions रहेंगे, और कुछ खास आपके इसमें नह ही है, ठीक है, अब बात करते हैं, books वगेरा की, right, जैसे कि आपको बताया था मैंने कि मैं books भी आपको बताने वाला हूँ, description जैसे ही आप इस वीडियो का कोलते हैं, तो वहां पर एक link मिल जाएगा आपको, jemains slash advanced best book लिखी वी होगी वहां पर, उस link को जैसे ही click करेंगे, त सारी की सारी book मैंने set करके आपके लिए देखने के लिए रख रखी, आप उसको check out करना मत भूलेगा, सबसे पहले वहां पर, देखें, हर section की mathematics की, physics की, chemistry, BRs वगेरा की मैंने 2-3 books आपके लिए रख रखी है, पहले book हमारी previous year paper रहेगी, फिर हमारी handbook आती है, मतलब, question bank है, ब कर रखा है, पहला आपका physics है, फिर mathematics की है, फिर आपकी chemistry की है, प्रस मैंने BR वगेरा की भी book और drawing के लिए भी भी आपके लिए चेक आउट करना मत भूलिएगा, बहुत important है, जितने भी toppers वगेरा हैं, वो ही books से refer करते हैं, वो ही book को suggest करते हैं, if in case आप online purchase नहीं करना चाहते हैं, offline market में भी वो सारी books available होंगी, आप नाम लिखकर offline market में जाकर भी पता कर सकते हैं, लेकिन फिर भी देखिए, अगर आप चाहते हैं online लेना तो उसी link के थ्रू ले सकते हैं, अच्छा का सा discount मिल जाता है, आपके, बहुत सारी books का जो latest edition है, वो नहीं आपाता है market में, तो आप वहीं से, मतलब जो मैंने link दे रहा है, वहां से लेंगे, तो सारे मैंने latest edition वहां पर shortlist कर रहे हैं, तो आप वहां से ले सकते हैं, घर बैटा आपके पास books हो जाएगी, तो आपके बास ये भी option है, offline market से लेना चाहते हैं, अगर आपका market जो है pass ही है, और वहां पर सारी books available रहती है, तो you have the options of going to the local market as well, right, तो समझ में आ रहा है बच्चे लोगो, J.E.Main का जो अभी हमारा first session है, उसका अभी registration चल रहा है, तो please, please, please apply करना मत भूलिएगा, dedicatedly पढ़ना पढ़ेगा, अगर IT बगर मैं आपको selection चाहिए, J.E.Main, में आपको अच्छे से clear करना रहेंगे, हाँ पर भी specific criteria है कि 2 lakh बच्चे ही, जो top rankers holder होते है, mains में, वही qualify करते है, advance में, तो आपको पहले mains पर focus करना है, तब जाके आपको, mains में कही ना कहीं देकि 50 या 60% में में है, वही advance में, थोड़ा सा advance level पर है, तो कही ना कहीं आपकी अगर अच्छे level से preparation करते हैं, तो advance की भी preparation आपकी mains के साथ हो सकती है, कोई भी help चाहिए मुझसे, कोई भी question है, आपके comment box पर comment कर सकते हैं, मिलते हैं next video में, till then take care, goodbye, पढ़ते रहें, मेहनत करते रहें, तो आपका भी देना हैगा, thank you so much.